तो राजस्थान का उदैपूर शहर कनहिया लाल हत्याकान के बाद फिर एक बार फिर से दहल उठा है शुकरवार सुबया निकल सुबय सरकारी स्कूल में दस्वीक अक्षा के दो चात्रों के बीच जगडे के बाद एक ने दूसरे पर चाकू से वार कर दिया जिसके चलते शहर में माहोल तनावपूर हो गया, हिंसा भड़कने के बाद जिले में धारा 145 लागू कर दी गई इंटरनेट बंद करने के अलावा 17 अगस्त 2014 से अगले आदेश तक पक्षा 1 से 12 तक के सभी सरकारी और नीजी स्कूलों और कॉलेजों को बंद रखने का ऐलान किया गया वही आरोपी चात्र का दूसरे चात्र पर चाकू से वार करने वाला CCTV फूटेज भी सामने आया है जिसमें कुल 8 चात्र नजर आ रहे हैं चार चात्र आगे चल रहे हैं उनके पीछे 3 चात्र है और आखिर में टोपी पहने हुए हमलावर चात्र नजर आ रहा है CCTV फूटेज में साफ तोर पर देखा जा सकता है कि आरोपी चात्र वारदात को अंजाम देने के बाद स्कूल की तरफ जा रहा था लेकिन अचानक रुपकर वो वापस मिड़ा और स्कूटी पर बैटकर वहां से फरार होता गया पकड़े जाने के डर से उसने फरार होना ही मुनाहसिफ समझा ताज़ा अपडेट के लिए उद्यपूर से हमारे वरिष्ट सहयोगी पंकज वैशनव ओनलाइन पर जुड़ गए है पंकज घटना का CCTV फुटेज भी सामने आया जिसमें साफतवर पर नज़र आ रहा था कि उस वक्त जब ये घटना हो रही थी आच शात्रवाँ पर मौझूद थे आरोपी जो है वो चाकू से हमला कर रहा था लेकिन अन्य चात्रों से बचाने के बज़ाए उसका साथ दे रहे थे जी बिल्कुल इस तरह का एक CCTV फुटेज सामने आया है चूंकि जहां पर गटना अस्तल है वो सरकारी स्कूल के पास का गटना अस्तल है और पुराने शहर के तंग गटना अस्तल है तो इसलिए यहां पर फिलहाल जो CCTV फुटेज सामने आये वहां पर अन्य लोग मौझूद नहीं थे बलकि सिर्व चात्रों की मौझूदगी थी और जिससे CCTV फुटेज में दिख रहा है उसकी पुलीस जाच कर रही है जी तो फिलहाल जो पीड़े चात्र है उसकी क्या इस्तती है उसका स्वास्ते की क्या इस्तती है जी बिलकुल जिस तरह से कल उस चात्र की गंबीर इस्तती बनी हुई थी और रात पर उसका उपचार चलता रहा विशेशक चिकिस्तक जुटे रहे और जैपूर से भी है कि तीन चिकिस्टो को की एक विशेश टीम को यहां पर उदैपूर बेजा गया है ताकि उस चातर की स्वास्ति को लेकर अच्छी तरह से निगरानी की जा सके और जिस तरह से उपचार चल रहा है फिलहाल कल जैसी इस्तिति आज भी बनी हुई है उसकी स से अपडेट लेते रहेंगे